आपका इस नाइस सेशन में क्या बोलता है पबले लेट गेम बिगिन सो वी आर नाओ गुंग तू स्टड़ी तू मेजर टॉपिक्स और फॉनिक्स एक है करंसी फ्यूचर और दूसरा है करंसी ऑप्शिन्स सबसे पहले समझने की कोशिश करो कि यार कोई भी यह करंसी फ्यू कोैं है यह जींग है जीन० को सक्षिओ ओंसेल्फ पसके और मुझे डर लग रहा है कि अगर मेरे पास जो करंसी इमपोटर तो मुझे जो पे करना है exporter अगर मैं हूँ तो मुझे जो receive होने वाला है वो currency कही negatively fluctuate ना हो जाए बरकुरदार और अगर वो negatively fluctuate होता है then in that case मेरे profitability के उपर problem आएगा वो profitability के उपर issue ना है and that is why I will use hedging techniques जिसमें एक forward तो है जो अपर लोग पढ़ चुके है अच्छा कासा detail में तो forward के अलावा futures भी है options भी है आप आपके client को ये 2-3 suggestion दोगे और उसमें से client को जो सबसे ज़्यादा beneficial लगेगा वो उसमें से उसको select करेगा सामझ में आई बात everybody तो simple एकदम उसमें कोई problem नहीं है कि अपना ये क्या है basically ये एक hedging technique है that's it और कोई इसका intention नहीं है हाँ अब कोई भी चीज हेजिंग के लिए use की जाती है या बनाई जाती है so this was primarily based made for hedging but public ने उसको speculation के लिए लेना चालो कर दिया so currency futures में आप speculate कर लो currency options में आप speculate कर लो वैसे इंडिया में इस अवाल out नहीं है but just I am telling you कि उसके लिए भी use हो सकता है but our case in India is that जो अपना client है अगर वो importer या exporter है and he wants to hedge save himself from huge fluctuations in currency आ जाईए hedge करवा दूंगा समझ में RIA है everybody so बस इसी के basis पे institute में कुछ sums है वो sums में अभी आप लोग के साथ discuss करने वाला हूँ एक डम स्मूल और मसका easy concept है and अराम से हो जाएगा are we ready guys are we ready yes let the game begin so we have Arushi who is sitting outside the library सुबह साथ बज़े लाइड़े के बार बैठके lecture सुन रहे है पढ़ा ही कर रहे है very good भरत का question सुनिए is it mandatory के एक question तो आएगा ही currency futures or options पे एसा कहीं नहीं लिखा है मेरे भाई CA institute है वो कुछ भी कर सकता है so we don't know आएगा तो आएगा नहीं आएगा तो नहीं आएगा but there is never ever the word mandatory CA institute के साथ अगर word mandatory use कर रहे हो तू तो ऐसा थोड़ी होता है कभी so जैसा मैं बोल रहा था आधा तो problems किसी को नहीं पता है क्या आने वाला है क्या नहीं अपना काम है चीजे जो है वो करके जाएंगे अच्छी तरह से समझ लेंगे फिर जो भी आएगा उसको solve करके आएंगे तुझे लगता है कोई चीज अब तक तू भी final में पहुचा है तुझे लगता है कोई चीज एकदम ऐसे mandatory होती है institute के paper में कुछ नहीं होता है mandatory मेरे भाई एक ही चीज mandatory होती है unpredictability जो हर paper में होती है ठीक है तो we have to be prepared for that चलो on that note let the game begin तो अब currency futures मैं obviously sum के थू करवा हूंगा बट क्यों ना उसके पहले थोड़ा futures के बारे में एक recap ले ले क्या बोलता है public है ना so futures basically एक ऐसा contract है जहां पर again all the contracts are based on to your predictions ठीक है आपको लग रहा है कि market उपर जाएगा आपको लग रहा है आप market उपर जाएगा आपको डर है कि market नीचे जाएगा तो मैं hedge कर लू आपको डर है कि market उपर गया तो मुझे डर है तो it is based on predictions and fear ठीक है ना याद रखना market is based on two things market is based on two things only that's it दुनिया का हर investor आपको यह बताएगा market is based on two things one predictions and दूसरा डर fear जिसको अपन बोलते है so यह दो चीजों के उपर अपना market based है and इसी के उपर अपना currency futures based है prediction and fear के उपर prediction that the market may go up prediction that a fear that the market may go down ले लो currency futures so currency futures में दो चीजे होती है यहाँ पर एक होता है long futures एक होता है short futures क्या मुझे कोई बताएगा इसका मतलब so long futures का मतलब होता है आज मैंने futures buy किया है अब यहाँ पर suppose मैंने buy किया long futures three months तो तीन महीने बाद का जो मुझे price expected है उस basis पे मैंने long किया है futures say at rupees 1050 अब मैं अगर कोई चीज long कर रहा हूँ ना तो I am expecting the market to go up I am expecting the market to go up तो लेते हैं example के दुरू समझ दे की कोशिश करते हैं कि long का मतलब क्या होता है short का मतलब क्या होता है आईए ठीक है so मैं expect कर रहा हूँ के long जाहेगा market futures long होगा मतलब मैं buy कर रहा हूँ futures so इसमें मैंने कितने पर buy किया say today आज मैंने buy किया at the rate rupees 1050 at the rate rupees 1050 मैंने long futures किया ठीक है so long कर रहा हूँ मतलब मैं basically उसको buy कर रहा हूँ तो मैं क्या expect कर रहा हूँ मैं expect करता हूँ market to go up expect market to go up दूसरा और एक चीज में क्या बता रहा हूँ आपको बता है क्या इसमें futures में कभी भी position square off करना होता है याद रखना किस में futures में position always squared position always squared समझ में आ रहा है आपको everybody yes or no सो इस हिसाब से काम आपका होता है इस हिसाब से काम आपका होता है क्या expect the market to go up position always squared done अब ये मैंने today ले लिया से आज है first gen ये position मैंने आज ले लिया अब तीन महीने बाद समझो मैंने तीन महीने का लिया था 31st मार्च का लिया था अब दो बाते हो सकती है 31st मार्च को भाई जैना जैसा मैंने expect किया था वैसा ही हुआ हो 31st मार्च को दो बाते हो सकती है जैसा मैंने expect किया था वैसा ही हुआ हो या वैसा ना हुआ हो अगर यहाँ पे अब 31st मार्च को futures गया to 1090 या गया to 1010 तो बोलो क्या होगा F.A. situation में तो अगर 1090 के उपर जाता है then in that case बोलो क्या होगा we wanted the market to go up और market उपर गया है तो अब अपन position square off करेंगे position square off कैसे करते है जब अपने long futures किया है तो position कभी भी short futures करके होगा short का मतलब होता है sell अब आप मुझे बताओ nutshell में क्या हुआ आपने long futures already किया था कितने का 1050 का आपने अभी short futures किया है कितने का 1090 का तो आप मुझे बताओ आपको क्या हुआ है आपको gain हुआ है कितने का 40 rupees का gain हुआ है भरत 1090 का profit नहीं है gain 40 rupees का ही है are we clear everybody till here इसके जगे पे अगर 1010 हुआ then in that case obviously मेरे को चेदा market उपर जाए बट उपर नहीं गया है तो मैं क्या करूंगा मैं exercise करूंगा ही नहीं मेरे futures को am I right everybody तो मैं मेरे futures को exercise करूंगा ही नहीं क्या समझ में आ रही है आपको बाते absolutely clear any doubts anybody तो परत मार्केट अगर उपर गया तो फाइदा और अगर मार्केट नीचे गया तो I will not exercise the future ओके everybody say okay फिर मैं आगे बढ़ता हूं कोई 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 everybody I want everybody to answer and मेरे पास सबका जावाब आ गया है ओके अरे ऐसे कैसे ओके बोल रहे हो यार तुम लोग सो रहे हो क्या भाई यहां पर option नहीं है आपके पास के I will not exercise I will exercise यह futures है यहां पर position always squared up होता है तुम्हारे को मैंने trick किया और तुम लोग trick हो गए ओ पॉई अबे समझे हां हां यार यहां पे आपको short करना ही पड़ेगा अपने पिता जी का राज नहीं चलेगा यहां पे futures करना ही पड़ेगा get that straight in your head तो 80 का loss हुआ है तो हुआ है और यह अब दिपसा अब बोल रहा है दिपांशू और option वाला case तो options में होता है इसमें नहीं होता है अब तक तुम क्यों नहीं बोला रहे है जब मैं 5 बार बुचा ओके ओके तब तक कोई नहीं बोला तब तक सबने ओके बोला है अब दिपसा बोल रहे है option लेने का नहीं तो option में होता है क्या जंग लगया है तुम्हारे दिमाग को मुझे दिख रहा है यह बात प्रिट टन चल तो यह सीन था मेरा इन रिलेशन तू फ्यूचर्व लॉग एड शॉट टिक है सब्सक्राइब नहीं अगर शॉट फ्यूचर्व किया है तो अगर शॉट फ्यूचर्व का मतलब होता है सेल करना अगर सेल करना इसका शॉट फ्यूचर्व का मतलब होता है तो मैं क्या करूंगा टुडे शॉट फ्यूचर्व एट रुपीस सेम वन जीरो फाई जीरो ठीक है अब आगे देखो अब जब कोई भी चीज को याद रखना आप जब कोई भी चीज को शॉट कर रहे हो तो अगर यहाँ पे शॉट फ्यूचर्व किया है तो आप लोग एंड में क्या करोगे स्क्वैर आप कैसे करोगे लॉट फ्यूचर्व करके ध्यान रखना एक बात ठीक है अब दो बाते हो सकती है या तो मार्केट चले गया 1090 पे या मार्केट चले गया 1020 पे दोनों सिचुएशन में क्या होगा समझो 1020 पे की गया और मैं तो चाता ही था मार्केट नीचे जाए then in that case क्या करेंगे अपन so we will say short futures कितने पे short futures तो अपन ने 1050 पे लियावा है तो अब अपन इसको square off करेंगे expiry date पे with 1020 long का मतलब होता है buy short का मतलब होता है sell तो आपने कोई चीज by की है 1020 में minus werd पैसा गया short या sell की है 1050 में short किया है मतलब पैसा आया तो कहना इससे 30 rupees आपको मिल गया यह 30 rupees आपको मिल गया यह क्या हो गया यह हो गया गेल, are we clear everybody, ठीक है, done, और सामने दूसरा situation देखो, और सामने दूसरा situation देखो, दूसरा situation क्या है, आप ने short futures किया हुआ है, मतलब कितने पे, one, zero, five, zero पे, अब market, today, short futures कर दिया है, अब market, one, zero, five, zero, से उपर चले गया, तो I will not exercise the future, okay, done, सो क्या आप लोगों को याद आ गया, futures, क्यों भरत, I will not exercise the future, अब सब का answer आ रहा है, नहीं सर, 40 का loss सर, exercise तो करना ही पड़ेगा, अपने पिताजी का राज नहीं चलेगा यहां पे, exactly the point, guys, futures में तो आपको square off करना ही पड़ेगा ना बिटा, हाँ, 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 very good, very good, ठीक है, अब याद आ गया सब, चलो, good, तो वापस से, आप क्या करेंगे, long futures, one, zero, nine, zero, पे, कोई चीज़ बाई की है, minus, कोई चीज़ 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 की है, plus, you will get a loss of 40 per contract, इतना आप लोग को याद आया, yes, very good, square off exercise, mandatory है, mandatory, चा, टन, अब futures आ गया है, इसमें मिलाएंगे, currency का तड़का, तो बनेगा, currency futures, यह currency futures, usually, लोगों की नींद उड़ा देता है, but आप, आप जनता नहीं है, आप हमारे student है, तो क्या आपको लगता है, आपकी नींद उड़ने देंगे, आप इस currency futures में, जड़ा भी नहीं, आपको मुझे खाली देने है, 20 minutes, that's it, और फिर बाद में देखिए, आप इस currency futures में champion ना बन जाएं, तो नाम बदल देना, अपना, मेरा नहीं, चल, so now we are going to start, finally, with futures, अब अपने को समझ में आ गया है, उसको अपने टिक मार दिया, इसमें अपन मिलाएंगे क्या, currency का तड़का, जब इसमें currency का तड़का मिलेगा, तो ये क्या बन जाएगा दोनों मिलके, ये बन जाएगा, currency futures, और कोई भी, कोई भी futures transaction में, एक ही चीज सबसे important होती है, एक ही चीज, काली, and that is to determine, short करना है या long करना है, public इधर इज घुम जाता है, अगर आप इधर घुम गए, तो game over हो जाएगा, ठीक है, तो आप यहाँ पे ना घुमें, आप यहाँ आए, किसलिए, आप बोलेंगे, आपने बुलाया इसलिए, तो आए है तो काम भी बताईए, अरे बाबा पहले जारा आप मुस्कुराइए, मुस्कुराने की न कोई बात है, बात है, ये बात है, कि मैंने आप लोगों के लिए या पे एक ऐसा डाइग्राम रेडी किया है, जिसके बाद आप एक मिनिट में पैचान जाएंगे, कि आपके क्लाइंट को लॉंग करना है या शॉट करना है, एड मेजॉरिटी पॉब्लिक का प्रॉब्लम ही उदर आता है, कि वो यही फाइल पाइंड आउट नहीं कर पाता है, कि सलाव फूचर्ज में लॉंग करना है या शॉट करना है, futures में long करना है या short करना है समझ रहे हैं एक minute काली एक minute में आपको यह बता दे और अगर यह step 1 आ गया step 2, step 3, step 4 भी मैंने दिया है बच्चा भी कर लेगा बच्चा भी छोड़ा सा बच्चा छोड़ी बच्ची हो गया वैसा बन्दा भी यह चीज़ कर लेगा इतना सिंपर है बट पब्लिक कहां पर प्रॉब्लम में आ जाता है पब्लिक कहां पर प्रॉब्लम में आ जाता है पब्लिक यही चीज़ में प्रॉब्लम में आ जाता है कि उसको ध्यान में ही नहीं रहता है करना क्या है हमारे को long करना है या short करना है उसके लिए आपके पास है यह table आपको का लिए table को follow करना है और कुछ नहीं करना है ठीक है चलो let's start guys ठीक है चलो आजाओ अब on that note कैसे identify करना है आपको आपको देखना है कि आपका जो client है वो importer है या exporter है दिमाग लगाओ अगर वो importer है ठीक है suppose मैंने for example यह machinery import किया तो अगर मैं importer हूँ तो मेरे पास यह machinery आ अब मेरे को उसको foreign currency में payment करना है अगर मेरे को उसको payment करना है foreign currency में तो मेरे पास तो foreign currency होना पड़ेगा भाई करना पड़ेगा यह समझ में आता है आपको बोलो ना यार ठीक है अब अगर मैं exporter हूँ समझो अब अगर मैं समझो exporter हूँ गाईस मुझे interactions चाहिए everybody अगर interaction नहीं आएगा तुम्हों का communication नहीं आएगा तो मैं ना चुप चाप recorded lecture दे दूगा फिर देख लेना recorded lecture क्या मतलब है live तुम लोग आयों उसका good so दूसरा अगर मैं exporter हूँ और मैंने यह machinery export किया है तो अब मैं expect कर रहा हूँ कि मेरे पास foreign currency आएगा foreign currency मेरे पास आ गया बट वो foreign currency मैं जाके मैं दुकानवाले को दूगा तो वो मेरा यह foreign currency लेगा क्या the answer is no तो वो local currency लेगा तो मुझे यह foreign currency को convert करना पड़ेगा यह local currency मतलव bank मैं जाके बेचना पड़ेगा यह currency तो जो मेरा exporter है वो क्या करता है sell करता है foreign currency समझ में आया everybody yes or no yes sir समझ में आ गया done अब मेरे को देखना है कि मेरा जो currency futures का contract है वो कौन से currency में denominated है ठीक है suppose इंडिया और USA वाले का deal चल रहा है suppose इंडिया वाले ने USA वाले को कुछ बेचा exporter या USA वाले इंडिया वाले को कुछ बेचा इंडिया वाला importer तो अगर ऐसा कोई deal चल रहा है आपको देखना पड़ेगा आपका जो इंडिया वाला client है आपका जो inडिया क्लाइंट है वो में आपको क्लाइंट है वह इंपर्टर का contract अगर foreign currency में, FC का मतलब होता है foreign currency बेड़ा, अगर वो foreign currency में है तो आप long futures करेंगे, और अगर ये domestic currency में है, then in that case, sorry, अगर ये domestic currency में है, तो आप short futures करेंगे, तो आप short futures करेंगे, समझ में आया everybody, बोलो बोलो, tell, tell, done clear ठीक है, अब question में देखना है आपने को, कौन सी चीज कहां पे है, और apply करना है, question आपको देगा, importer कोन, exporter कोन, अपना भाई importer है, तो अपने को देखने का, भाई, currency future contract कौन से currency में है, foreign currency में, domestic currency में, वो देख लो and काम हो गया, चलो आप, एक question उठाते है, आपके optimize होगा, तो क्यों आप लोग यह optimize को ले, और इसका, यह question, pick up करें, come on everybody, question 25, from the optimized, and, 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 question number 25, from the module, तो ICAI का module में, जो question number है, आपके भाई की book में भी, same question number है, ताकि आपको एक संतुष्टी रहे, that yes module पूरा धन से cover हो रहा है, वो ही चाहिए ना आपको, मैं जानता हूँ, मैं जानता हूँ, है ना, चलो, आजाओ इस question के उपर, आपको module खोलने की या लेने की ज़रूद ही नहीं, but just cross check करवा रहा हूँ, ओके, आए, अब इस question को solve करने की कोशिश करते हैं, सौम्या जी क्या लिख रही है, ओके, आगे लिखते, EFD Limited is an export business house, the company prepares all its invoice in customer's currency, its debtors of US dollar 1 crore is due on April 1, 2015, hold कर, रुख जाओ, रुख जाओ, जो आपका client है, EFD Limited, वो क्या है, importer है या exporter है, बोलो ना, बोलते क्यों नहीं, आपका जो client है, वो क्या है, वो importer है, exporter है बेट्टा, EFD Limited, EFD Limited क्या है, sir, EFD Limited exporter है, तो इतर आपने tick mark कर दिया, इतर आपने tick mark कर दिया, ठीक, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, ठीक, अब दूसरा चीज़ आपको क्या identify करना है, कि currency future contract, कौन सी, currency future contract, अब सेकेंड चीज़ आपको find out करना है, कि currency future contract, कौन से, currency में है, आईए question को पढ़ते हैं, चल, market exchange information, as on 2015 January, is given, sport, का rate दियावा है, अब usually rate होता है, $1 is equal to, यहाँ पे इन्होंने क्या दियावा है, किस हिसाब से rate दियावा है, देखो, spot 0.016667, यह क्या तरीके का rate हुआ, कैसा rate हुआ यह, यह rate हुआ, $1 is equal to, $0.01667, समझ में आई बात, everybody, everybody को बात समझ में आई क्या, weak currency is base, वा भरत, दिल जीत लिया, इस बंदे ने में राज, यह word लिखके, सही बला, एकदम सही बला तू, चलो, done, 1 month forward, 3 month forward, समझ में आ गया, आ गया sir, अब currency futures, तो देखो, अच्छा मैं क्या बुल रहा हूँ, आज अपन लोग, क्यू मिले है, क्या कर रहे हैं, अपन लोग, क्या करने के लिए मिले हैं, forwards करने के लिए मिले हैं, या futures, currency futures करने के लिए मिले हैं, forward करने, futures करने के लिए मिले हैं, तो फिलाल इस question में forward contract के हिसाब से भी करना है और बोलते हैं not hedging the risk मतलब तीन महीने बाद जो उसका spot होगा उसके उपर देखा जाएगा वो बोलते हैं भाई हम उपर वाले के बरोसे पर बैठे है यहाँ पर तो कोई बात नहीं not hedging the risk का भी आपके पास option है तो first and third option आप solve कर लेंगे खुझ से उसके लिए तो आपको मेरी जरूरत नहीं है बड़ यह जो बीच का है that is what we will solve today using currency futures अब अपना जो format था उसमें अपने लोग एक कदम आगे बढ़ चुके है exporter क्या करेगा sell foreign currency करेगा वो समझ में आ गया है अब अपने को last चीज निकालनी है future currency contract कौनसे currency में है वो आप लोग को निकालना है question को मैं read कर रहा हूँ जैसे मिलेगा आपको बजर बजाना है ठीक है start करता हूँ currency futures rates दियावा है contract size rupees 24816975 1 month 3 month rate दियावा है initial margin दियावा है interest rate in india दियावा है on april 1 2015 the sport rate is usd-inr 0.016136 and currency futures is 0.016134 आप लोग को determine करना है currency futures आप लोग को determine करना है इस question में currency futures contract कौनसी currency में है your time starts now read करो question को ध्यान से बोरो I am waiting question है आप लोग के सामने so currency futures contract my question is currency futures contract कौनसी currency में है बोलो बोलो ठाल ठाल महक का अंसर आचुका है अरूशी गूपल मीर भरत अधर बार्ट अधर एवरीबर्ड कमण शबशे कमान शबशे जे बात तो सब लोग का एक ही आंसर आ है सर एकदम बैठा बैठा दिख रहा है that currency futures का जो contract है that is in INR Indian rupees क्या ये सही है क्या ये contract Indian rupees में है the answer is yes आ जाओ currency contract के अपना इधर exporter है identify कर लिया था currency contract कौनसे currency में है EFD EFD करना इसे इंडिया का आदमी है भाई ये EFD company है इंडिया का आदमी है इंडिया का आदमी है अगर currency contract domestic currency में है तो आपको क्या करना है long future समझ में आ गया ये आपको कोई नहीं बताएगा आपके भाई क्या लवाई आपको कोई नहीं बता पाएगा अब एकदम simple होगे आपके समझे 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 की नहीं बोलो बोलो tell tell अभी in short कोई भी question आए currency futures का long करना है या short करना है क्या ये आप लोग determine कर लेंगे guys long करना है या short करना है क्या ये आप लोग determine कर लेंगे बढ़ घरदार बस यही तो चाहिए done easy peasy 11 squeezy बोलो ना अब step 1 अपना complete हो गया और जैसा मैंने बोला था सबसे important अना मज़ाग में कर रहा हूँ यह step 1 ही पब्लीक को तकलीफ step 1 में ही आता है आप लोग का step 1 clear हो गया अब चलेंगे आपन लोग step 2 के ओपन यहाँ पर मैं जब यह question को start कर रहा हूँ question 25 ICAI मैं यहाँ पर लिखूंगा EFD Limited is an exporter and futures contract futures contract is in domestic currency ठीक है therefore we will long the futures contract एक्जाम में ऐसे लिख कराने का पता है that futures contract is always transacted in lots correct in lots तो अगर से पर example number of futures contract to be bought or sold अब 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 करेंगे यह number of futures to be bought or sold अपने पास यहाँ पर readily available है कि कितने futures contract number of future contracts कितने future contract मेरको खरीदने पढ़ेंगे so that मेरा काम हो जाए total amount to be received or paid which is your transaction value आप लोगको इस question में मुझे देखके बताना है transaction value कितना है transaction value can I say transaction value इतना है 100 lakhs का 100 lakhs US dollar कोई currency conversion one version का भी जंजट मत कर कौनसे currency का है मेरा US dollar का है US dollar मेरको मिलने वाला है आज से 3 महिने बाद तो मेरा जो contract है transaction value है मेरा जो transaction value है वो कौनसी I mean वो कितने का है वो है US dollar 100 lakhs समझ में आ गया everybody yes sir done so first step first step calculate number of contracts ठीक है तो आप बोलेंगे कि भाई contract के अंदर 5000 रुपे जितने value का shares है आप मेरको बताओ मुझे कितने contracts लेने चाहिए सोच समझ के बताना मेरको 25,000 रुपीज को hedge करना है एक contract का value है 5000 तो आप मेरको बताओ मुझे कितने contracts लेने चाहिए कि मेरा ये पूरा का पूरा जो पैसा मिलने वाला है वो hedge हो जाए बता सोच समझ के बताओ कोई गाई नहीं बोलो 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 चाल चाल everybody with the correct answer 5 कैसे आया 5 can I say total contract value या transaction value divide by total transaction value divide by किसके साथ divide के आप लोग ने किसके साथ divide किया बोलो बोलो चाल चाल कि एक contract का size कितना है उसके साथ यह देखो मेरा format भी यही बोल रहा है आपको total amount to be received और pay transaction value divided by value of one contract एक सिंदूर की की मत तुम क्या जानो समझ में आ रहा है everybody done done इधर निकालने की कोशिश करते हैं number of contracts तो मेरा सबसे पहले transaction value कितना है dollar hundred lakhs ठीक है divide by divide by hundred lakhs का मेरेको futures में hedging करना है उतना मेरेको dollar आने वाले divide by एक contract size कितना है question में दिया भाई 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 एक contract size कितना है two four eight one six nine seven five rupees two four eight one six nine seven five समझ में आया ठीक है अब एक dollar है एक rupees है क्या इन दोनों का mail में आप हो सकता है भारतिय संस्कृति के हिस्साब से the answer is no the inter-cast marriage तो आपन को क्या करना पड़ेगा दोनों में से एक को currency में convert करना पड़ेगा अब यह जो हैना futures contract यह आप यह मैं बनाते हो यह stock market बनाता है यह futures contract कौन बनाता है आप यह आपना client बनाता है यह stock market बनाता तो यह future contract को आप यह आपने touch कर सकते है क्या नहीं ०य अपना हात में नहीं है तो अपने हात में birlikte याना इससे ये डॉलर है ये डॉलर 10 लाग 100 ला जो भी है ये डॉलर 1 करोड अपने पास आएगा क्या इसको अपन लोग futures contract की currency में convert कर सकते हैं हाँ सो कभी भी transaction value अगर futures contract के currency में ना हो तो convert कर दो तो convert करने के लिए यहाँ पे आपको क्या लेना पड़ेगा तो वो देखो उसके लिए एक note दिया है आपको यहाँ पे note आपको पढ़ना है if amount received in dollar and futures contract is in rupees then convert the dollar into rupees using future currency transaction trading on spot date of respective duration मतलब अगर three months futures है तो three months futures लेना पड़ेगा जो आज की तारीक में price दिया वा है वो आप लोग मुझे सोच समझ के बताएंगे कि क्या rate लेंगे यह note को पढ़के note क्या बलता है कि आपको क्या लेना है future currency trading rate आज का spot rate नहीं future का currency trading rate on spot of respective duration करेक्ट three month rate of currency futures very good महग जी तो यहां पर अपन लोग लिख लेंगे three month currency futures which is 0.16118 क्या मैं सही बोल रहा हूँ आज का जैनुवरी वन का यह information है अज ध्यान रखना आज जैनुवरी वन है अपन लोग को first April मतब तीन महिने बाद jan feb march तीन महिने बाद मतब first April को अपने पास पैसा आने वाला है dollar 100 lakhs आने वाला है कितने बाद तीन महिने बाद three months later so three months future चाहिए आपनेगो आज की तारीक में तो spot trading date पे futures rate of that duration समझे गड़ू which is 0.16118 so we will say convert at futures trading date futures trading rate today at three month futures rate therefore क्या दियावा है 1 rupees equal to dollar 0.16118 0.161 sorry 0.016118 बराबर और सामने मेरे पास dollar है कितना hundred lakh one hundred zero zero triple three आपको बताए मिल जाएगा yes the transaction value in rupees बोलो बोलो tell tell कितना आता है मैं calculate नहीं कर रहा हूँ आप लोग मुझे calculate करके बताएंगे बच्चो come on everybody tell me बोलो बोलो tell tell very good thank you for the answers it is rupees six two zero four two four three seven one six two zero four two four three seven one बड़ा अब मुझे पता चल जाएगा कि मुझे कितने contracts की जरुरत है so therefore step two के हिसाब से number of contracts is equal to rupees six two zero four two four three seven one बोलो divide by rupees कितना two four eight one six nine seven five समझ में आया बोलो कितना हो जाता है कितना contract चाहिए as per the public मैं calculator को use नहीं कर रहा हूँ public मेरे साथ है दो बोलो total कितने contracts की मेरे को जरुरुरत लगने वाली है absolutely correct total I will require 25 contracts क्या आपको चीजे समझ में आ गई any questions anybody बोलो बोलो tell tell no done perfect done so total step two भी मेरा हो गया है 25 contracts की मेरे को जरुरुरत लगने वाली है अब step three step three क्या बोलता है आपको margin money देना पड़ेगा मुझे एक बात बताओ futures में margin money होता है वैसे options में अपन क्या पर करते है secure करने के लिए अपना right secure करने के लिए अपनों क्या करते है yes we pay premium in options वैसे ही यहाँ पे अपनों क्या पे कर रहे है margin money समझी हूँ margin money यहाँ पे futures में pay होता है तो कितना margin money पे करना पड़ेगा बेस जो आ नमबर अफ कॉंट्राक्स इसके लिए पहले number of contracts आप लोग के पास से निकल वा लिया so कितना मिरको number of contracts दिख रहा है आपे so number of contracts है 25 contracts into initial margin per contract अब यह initial margin जो है ना इसमें भी तुम लोग को दो variation दिखेगा आप उज़े बताओ logically आप कौनसा लोगे 1 month वाला या 3 month वाला आप कौनसा अला margin लोगे 1 month वाला लोगे या 3 month वाला लोगे बोलो बोलो tell tell correct the answer is आप लोगे 3 month वाला because आपका यह futures ही आप 3 month के लिए कर रहे हो 1st gen से लेके 1st April gen, feb, march am I right everyone समझे हू everybody correct so मेरा अब second step हो गया है ना बिटा अब मैं आ जाओंगा 3rd step के उपर this is step 3 step 3 क्या बोलता है बोलो tell tell calculation of margin money amount calculation of initial margin amount what is that number of contracts sir 25 contract into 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 कौन सा लोंगा मैं 17500 या 22500 sir 22500 क्योंकि अपना future transaction अपन 3 महीने futures के लिए कर रहे है तो margin money भी वही बाला लेंगे CDC बात है sir into 22500 per contract you will tell me the amount wait कर रहे हो का मेरा बोलो जल्दी बोलो बोलो tell tell it will be rupees 562500 it will be rupees 562500 गच्चा एवरिबोडी exam का sum है तो expiry पे अब आप क्या देखेंगे कि आपको फाइदा हुआ या नुकसान futures में फाइदा या नुकसान कब पता चलता है अगर आपने long futures किया है इस question में तो long ही करना था तो आपने buy कर लिया है क्या rate पे buy कर लिया है उस दिन का जो rate था which was how much I think 0.16118 बरावर इस rate पे आप लोग ने buy कर लिया है अब अपना जब maturity होगा तो long futures को square up कि से किया जाता है short futures से क्या आपके पास वो rate available है जितने पे आपको short करना पड़ेगा the answer is yes on 1st April बहुत अच्छी तरह से अभी ध्यान देना we are now coming to the last step guys we are coming to the last step on 1st April spot rate was 0.0161360 and currency future rate is 0.16134 तो आपने उस दिन पे इसको long किया था वो आपने 1st jan को इसको long किया था आज आप इसको short करेंगे ये rate पे और आपका transaction of future settle हो जाएगा आपको बताना है इस transaction में मुझे gain हुआ है या loss हुआ है दो मेरे दे रहा हूँ फड़ा-फट सोच के बताओ क्या हुआ बट क्या बोला मैं समझ में आया तुम लोग को long किया था अपन लोग ने उस दिन पे 0.16118 का rate था for 3 months futures तो मैंने freeze कर दिया कि वहीं तीन महिने तक मेरे लिए rate यही रहेगा वो है buying rate 0.16118 मेरे लिए यही रहेगा अब market जैसे जैसे भी उपर नीचे होगा मेरे को जो market का rate चल रहा है उसके उपर short करना ही पड़ेगा and the 0.16 0.016134 हुआ है मेरे expiry date के उपर and this gives me a loss और gain वो तुम लोग मुझे बता होगा I am waiting I am waiting correct it gives me a gain of 0.011 0.12344 0s 1 6 absolutely correct so यहाँ पर आप मैं लिखता हूँ मैंने इसमें सीधा maturity से किया है यहाँ पर आपर लोग एक और step add कर सकते है which will be calculation of gain or loss on future तो आपने spot date पे which is first gen long किया था futures को at the rate 0.0 16118 पे बना रहे है अब आप expiry पे which is 31st March यह भी अपने एक्जाम्पल में 1st April है आपको इसको square up करना ही पड़ेगा जो भी rate अवेलेबल है उसके उपर and that is this we will get again at the rate 0.0000016 एई समझे उपर समझ में आया क्या इतना बस अभी फिलाल बस बाकी दिमाग में लगाओ कितने का रूपीज का डॉलर का कितने का क्या हो वो सब बात की बात है फिलाल step by step जाएंगे चीजे बेसिक चीजे समझ ले फिर उसको advance level पे लेके जाने का काम तुमारे भाई का है ठीक है चलो अब मैं आ रहा हूँ मेरे last step के उपर and that is maturity के उपर मुझे क्या मिलने वाला है that is what now I am going to discuss and that is step 5 maturity पे क्या होगा मैं आपको बताता हूँ सबसे पहले maturity पे आपको आप exporter है बाई starting में अपन लोग ने तो देख लिया था आपन कौन है EFD Limited is a exporter तो अपने को तो डूलर आएगा अपने पास कितना डॉलर आएगा 100 लाग डॉलर आएगा everybody yes or no so at maturity first step receive होगा अपने पास डॉलर 100 लाग बना रहे ये डॉलर का में क्या करूगा आप मुझे सोच समझ के बताओ आपके पास डॉलर आ गया तीक है आपके पास डॉलर आ गया real hard cash आए डॉलर का yes 100 लाग डॉलर आ गया क्या करोगे आप लोग उसका logically बताओ कोई answer बोलो क्या करोगे इसका cdc बात है आप इसको जाके market में sell करोगे market में अथराइज dealer के पास bank के पास जाके आप इस sell करोगे ये डॉलर का आपको कोई value नहीं है in the sense बताओ आपको rupees का ज़रूरत होता है आप जाके sell करोगे और rupees खरीद लोगे क्या rate है spot का on first April जिस दिन पैसा आ रहा है उस दिन का rate क्या दियावा है the answer is yes कितना दियावा है on first April the spot rate is dollar 0.016136 समझे गड़ू आप मेरे को बताइए क्या लिखेंगे यहाँ पे ए ए ए ए ए ए ए ए 129 कौन बोल रहा है अरूशी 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 this is 3 months forward rate अपन लोग ने forward किया ही नहीं है अपन लोग ने तो futures किया है तो futures का तो अपन लोग कैसे settlement करना है वो करेंगे बाकी transaction क्या होगा यह 100 lakh मेरे पास आएगा on the spot में जाके bank में जाके दे दूँगा got it guys everybody सबको समझ में आया ना क्या बोल रहा हूँ मैं मैं जैसे ही bank में जाके दे दूँगा I will receive rupees so dollar converted converted to DC domestic currency at spot rate कब का on expiry कितना है expiry पे 0.016136 so one dollar equal to 0.016136 sorry काश ऐसा दिन आए जब अपन यह देख पाए बट फिलाल तो है this dollar समझ में आ गया everybody अब मैं bank के पास जाऊंगा और बोल दूँगा चल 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 bank मेरे पास पाइसा है चल मेरे को rupees दे दे bank बोलेगा हाँ भाई 13 rupees लेके जा कितना rupees हुआ है उसका 6197 as per public जो बोल रहे है वो मैं लिख रहा हूँ 6197 32276 छुट्टा माव 32276 ए समझे गड़ू समझ में आया सबको सो देखो मेरा अब नोट्स पे आ जाओ क्या बुला है देखो मैंने maturity date पे क्या करना है अपने को receipt or payment of foreign currency foreign currency amount into spot rate of maturity date foreign currency amount into spot rate of maturity date इतना पैसा मेरे पास आ गया फिर futures को square off किया तो उदर से भी तो कुछ पैसा आएगा आओ देखते हैं क्या आया so step 5 का दूसरा part settling the futures settling the futures तो मैं बोलूँगा कि भाई मैंने long किया था कितने भी long किया था 0.16118 मैंने long किया था 0.016118 पे आज के दिन मैं short कर रहा हूँ इसको 1st Jan 1st April आज के दिन मैं short कर रहा हूँ इसको 0.0 16136 पे sorry short कर रहा हूँ तो short तो currency future rate पे करूँगा currency future rate 1st April को कितना है 0.16134 तो मैं short कर रहा हूँ 0.16134 पे gain मुझे मिल गया है ठीक है यह 0.16118134 यह सब क्या है यह सब dollar का rate है 1 rupees is equal to dollar 0.1667 यह जो भी दिया है 1 rupees is equal to यह dollar है यह dollar है dollar with your permission तुम लोग ने जो लिका है 0.0016 आवी clear everybody बोलो बोलो चाल चाल डन ठीक है अब यह तो एक currency के ओपर हुआ है ऐसा मैंने तो 25 lot करीदा है भाई एक lot नहीं 25 lot करीदा है into 25 contracts एक contract में कितना सारा पैसा था 2, 4, 1, 8 कुछ तो भी था एक सेन मैं आगे जाओ उसके पहले क्या यह समझ में आया आपको इधर तक सब लोग साथ में हो मेरे done कोई doubt नहीं है किसी को भी ठीक है अब 25 contract और एक contract के पीछे कितना पैसा involved था 2, 4, 1, 8 sorry 2, 4, 8, 1, 6 2, 4, 8, 1, 6 9, 7, 5 2, 4, 8, 1, 6, 9, 9, 7, 5 तो इतना सारा पैसा अब अपने पास आ गया है सबज में आया क्या एवरी बार गाड़ इट तो बोलो कितना आ गया है मेरे पास करो यह multiply करके बताओ एक lot में इतने transactions किता तो यह मेरे पास आ रहा है डॉलर देखो देश मेरा डॉलर है यहाँ तो एक रुपे के उपर कितना डॉलर कमाया 0.000016 सो मैंने टोटल कमाया 9,9 मैं राउंड ओफ कर रहा हू 227 डॉलर मैंने कमाया 99227 डॉलर टोटल फ्यूचर्स में मैंने कमाया 99227 डॉलर पर याद रखना मेरे पास यहाँ पे सब रुपीज में मैं इंडिया का आदमी हू मुझे तो सब रुपीज में ही चाहिए तो मैं बोलूँगा के ठीक है भई डॉलर में हो गया है पर मैं इसको अभी इमिजेटली कनवर्ट करवा दूँगा तो मैं जब इसको कनवर्ट कराने जाऊंगा जब मैं इसको स्पॉट में कनवर्ट कराने जाऊंगा स्पॉट का रेट मुझे मिलेगा वन रुपीज इस इक्वल टू अब स्पॉट का रेट फर्स्ट एप्रिल को करंसी वाला नहीं नॉर्मल स्पॉट का रेट कितना है 0.016136 उस हिसाब से मैं यहां पर ले आऊंगा 0.016136 0.016136 आपको बताना है अगर मुझे 9927 डॉलर मिलते हैं इस बात पे तो मेरे को कितने रुपीज का गेन हुआ है पब्लिक बोलता है सर रुपीज 615208 समझ में आया everybody मज़ा आ रहा है है ना शुरू मजबूरी में किये थे अब मज़ा आ रहा है साहिए concept पकड़ के चलो आगे तक कोई problem नहीं आएगा trust me on this अभी भी picture बाकी है मेरे दोस्त अब settlement हो गया है जो मेरा importer था जिसको मैंने export किया था उसने मुझे dollar बेजा उसको मैंने बेजके मेरे पास rupees आ गया मेरा जो currency futures में मैंने transaction किया था उससे भी मुझे 9927 dollar है on the spot बेजके उसके भी मैंने rupees ले लिया तो इतना मेरे पास पैसा होगा इतना मेरे पास पैसा आ गया है अब एक और चीज बचती है वो है कि जो मैंने margin दिया था ना उसका एक time value होता है ठीक है ना interest cost लगता है उसका साड़े पाच लाख रुपया approximately तीन महीने के लिए मेरा block लगा उसका क्या मेरे को मिलता था ना interest तो वो opportunity cost मेरा minus हो जाएगा वो opportunity cost मेरा minus हो जाएगा so third step पे मैं calculate करूँगा interest cost on margin money on margin money तो भाई साड़े पाच लाख रुपया मेरा तुम लोग ने अटका दिया बैंक में क्या उसका क्या मुझे क्या वो नहीं मिलेगा क्या interest कैसी बाते कर रहे हो यार so interest cost on margin money कितना है so यहां पर देखो 6.5 परसंट और 7 परसंट लिया है क्या लेंगे कभी भी जब आप बॉरो करते हो किरा सजून कि आपने यहां पर इंवेस्ट तो नहीं किया है यह तो आपने पैसा बॉरो करके पार्केट में लगा है तो जब भी भी आप बॉरो करते हो तो आप जादा rate पे बॉरो करते हो जब भी आप invest करते हो तो कम rate पे invest करते हो यही दुनिया का उसूल है परकुरदार so 7% borrowing rate will obviously and always be higher because company के लिए वह एक income है so and 6.5% company के लिए एक expense है so company bank के लिए 6.5% bank के लिए investment आप investment कर रहो bank के लिए एक expense है वो so expense will always be less than the revenue that you are going to earn our borrowing is their income right so 7% so upon interest cost यहाँ पे कर लेंगे calculate बेटा क्या करेंगे calculate rupees rupees कितना है कितना है for five sorry मेरे पास यहाँ पे है वो 562 500 562 500 साथ टके के हिसाब से तीन महीना तुम्हाने मेरा अटका के रखा बोलो बोलो कितना कितना आ रहे calculations तुम्हारे हाथ में बिटा अपना काम है concept दिमाग में घुसाना बाकि calculator पर गेम तुम लोग अच्छा खेलते हों हमसे कितना आता है is 9844 यह मेरे लिए एक cost है यह मेरे लिए एक inflow है यह मेरे लिए एक inflow है inflow और flow mix करके अपने को मिल जाएगा final amount जिसको अपन बोलेंगे है because of an exporter है it is our receipts net receipts net receipts कितना रहा है net receipt तो सबसे पहला dollar conversion पे जो आया वो यह देखो मेरा step one सब्सक्राइब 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 कितना है तो उदर लिखने का अपने को रिसीप और और फॉरन करन्सी अपने उसमें कर चुके है तो यह ले लो सीधा इतना पैसा को भी देखा नहीं तो लिखने को भी थोड़ा दर लगता है अरे मेरा नहीं तुमारा आपन ने तो देखा है कितना six गोलो ना six one nine seven three double two seven six client करें बाबा मेरा नहीं six one nine seven three double two seven six done next gain on future settlement gain on future settlement बोलो कितना gain हुआ है six one five two zero eight सिधा लिख देने का भाई six one five two zero eight सर यह margin money का क्या होगा margin money आपको return मिल जाएगा उसका tension नहीं लेने गा margin money बोलो में कली रखके रखा है कि मार्केट बहुत ज्यादा उपर नीचे हो गया तो इंशिट मतलब इंशिट का बलो stock market के पास कुछ पैसा रहना चाहिए कि आप उठना जाओ market से इसके लिए बास और कुछ नहीं है and interest cost है तो interest cost है तो उतना minus हो जाएगा अब working note का reference दे सकते है उसमें 9844 please everybody I am waiting for your answer guys कितना आ रहा है final net receipts मेरे को net receipts using currency future as a hedge using currency future as a hedge कितना आता है yes tell me guys on your calculators your answer is अप्रियल तेरा एक बार का क्याकुलेशन चेक कर ले विडा 620337640 as per our calculators छुट्टा माफ 30-40 रुपया उपर नीचे आएगा टेंशन मत लेना institute के आंसर से भी 30-40 रुपर नीचे आएगा टेंशन मत लेना छुट्टा माफ 620 337 640 with this we complete currency futures currency futures का कोई भी समाने दोरे दुनिया का आपके पास है हत्यार आपके पास है यह आपका magic प्रिक रिवीजन का currency futures खाली यह चार स्टेप आपको फॉलो करना है आपका लाइफ सौ्टेड है कैसा लगा 10-12 माक्स इसली यह गारेंटीड यह क्वेशन आएगा यह आएगा 12 माक्स का अब क्या आपको कोई टेंशन है currency futures का do let me know yes in the comments everybody कैसा लगा यह तरीका यह एकदम सिस्टेमाटिकली दिमाग में सेट हो गया फारल तुम्हें अपन लोग currency futures futures का इतना हुआ बना के रखे थे but it's all manageable if steps are followed properly if your mind is in place systematically अगर अपन लोग करते जाएंगे then in that case trust me answers आते जाएंगे तो पहले आपको समझना है market को समझना है market दो चीज़ पर predictions and future आपने long futures किया यह short futures किया वो आपको सबसे पहले समझना जोड़ी है उसके लिए मैंने आपको एक step बता है अब मैं आपको logically भी समझाओंगा कि क्यूं मैं ऐसा कर रहा हूँ यह जो मैंने पूरा system set किया है इसको मैं logically भी समझाओंगा कि कैसे यह system set हुआ है एक्जाम टाइम पे यह table आपके लिए काम आएगा कि logics कहीं नखे exam time पे अपन थोड़ा pressure में आ जाते है tension में आ जाते है तो फोड़ा उपर नीचे हो जाते है तो logics भी clear करना है वो भी मैं अभी clear करूंगा यहाँ पे long futures short futures क्या होता है ध्यान में रखना भूल गए थे आप लोग position कभी भी square off होता ही होता है ठीक है चल फिर उस basis पे step by step पहले identify किया exporter currency contract futures contract कौन से currency में उससे मुझे पता चला मुझे long करना है फिर मैं contracts number of contracts लेते गया initial margin deposit किया maturity पे जो पैसा है उसको spot पे convert किया at the same time interest cost भी pay कर दिया and finally मेरे जेब में इतना आया है अब आपको चेक करना है forward लिया होता तो कितना पैसा मिलता आपको currency को hedge नहीं किया होता तो कितना पैसा मिलता जिसमें आपको सबसे ज़्यादा फायदा हो रहा है go for it अच्छा है चला so sir margin money का adjustment फिलाल कुछ नहीं करना है the answer is no because अपन लोग ने यहां पे so gain on futures adjust यहां पे हो गया है अपना बाकि जो margin money आएगा वो deposit हो जाएगा आपके उसमें return आजाएगा कोई tension नहीं है अपने को net क्या फायदा हुआ है यह so suppose अपन लोग ने 100 रुपया डाला था अब वो 105 हो गया है तो main फायदा केंता हुआ 5 रुपय का फायदा हुआ है वो इधर लिख लिए बाकि तो 100 रुपया डाला था वो 100 रुपया वापस आ जाएगा और उस 100 रुपय का interest cost वो यहां पे ले लिए समझा तू margin money को ऐसा सुच वो इतना बड़ा है ना margin money तो अपने को लग रहे है पाच लाग भी आया पैसा निया इस लाइक 100 रुपया इंवेस्ट किया था तुने बिजनस में ठीक है अब वह 105 हो गया है तो तेरको वो बिजनस से फाइदा कितना हुआ पाच रुपया तो इधर तुने वह फाइदा इधर तुने लिख दिया बाकी 100 रुपया गया था 100 रुपया आया नो टेंशन समझिव एवरिबड़ी डन अब यह एक और सम है उसमें margin है नहीं वो तो आप और easily कर पाओंगे उसका भी मैंने देखो note लिखाया यह आप उसका भी मैंने यह आपे note लिखाया यह देखो यह note if there is no margin requirement then there will not be step 3 then there will directly be step 4 and खाली एक ही calculation आप लोग का एक और दो ही calculation आप लोग का आएगा हाँ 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 गाड़ इट यह वाला calculation तो आएगा नहीं उसमें फिर बाद में आपको अगर margin वाला नहीं है तो step 3 उड़ जाएगा आपका और step 4 के लिए आपके पास खाली दो ही चीज़े आएगी यहाँ पे एक receipt or payment from foreign currency and variation margin gain on loss in futures market कच्चा everybody एकदम perfectly दिमाग में सेट हो गया है तो अब currency futures का question आता है अपन का 10-12 mark जो भी है वो confirm secure हो जाना चाहिए अब logically भी समझ लेते हैं इसको अब logically भी समझ लेते हैं आजाओ कि भी क्या किया है या आप पे देखो so अभी suppose मैं importer हूँ sorry पहले exporter का लेते हैं क्योंकि वो अभी आपन लोग ने किया ही था तो अगर मैं suppose exporter हूँ then in that case क्या हो रहा है पता है क्या मैं अगर exporter हूँ तो मेरे पास dollar आने वाल है exporter हूँ क्योंकि मैं exporter हूँ तो अगर मुझे यह dollar के गिरने का डर है तो मैं क्या करूंगा shot कर दूंगा ठिक है न कोई भी चीज आपको गिरने का डर होता है ठिक है न तो आप shot कर दोगे ताकि गीरा तो भी आपको फाइदा होगा वाई put option या short क्या बोलता है expectation when you want the market to go down you want the market to go down in shorting थोड़ा यह high level का है आप लोग सीधा currency futures मेरा देख रहे हो तो आप लोग को यह थोड़ा सा heavy भी लग सकते है बटी इन general में बोल रहा हो you want the market expect the market to go down तो आपको नीचे ही चाहिए market जाए और अगर वो dollar नीचे गया तो आप short कर दो तो वो dollar नीचे गया ना तो आपको फाइदा हो जाएगा तो हो सकता है कि currency के terms में आपको loss हो रहा हो but futures आपको short करवा के आपको level पे ले आएगा अब यहाँ पे यह कब करता मैं अगर मेरा foreign currency में ही transaction होता तो मैं short कर देता क्योंकि मुझे डर है कि foreign currency कहीं गेर ना जाए but यहाँ पे contract किसका है contract है domestic currency का तो domestic currency में मेरे को डर है कहीं वो उपर ना हो जाए foreign currency गेरना is as good as अपना currency उपर जाना अपना currency उपर जाना मतलब 1 dollar equal to rupees 85 अगर one dollar equal to rupees 80 हो गया तो अपना currency उपर गया तो अपना currency उपर गया जैने in that case मुझे क्या करना पड़ेगा futures को long करना पड़ेगा यह one dollar equal to 85 and one dollar equal to 80 को convert करो आई नार में तो आपको समझ जाएगा suppose one dollar equal to क्या आता है one dollar equal to rupees 85 को convert करो rupees में तो आ जाएगा आपका one rupees is equal to one upon 85 कितना आता है बोलो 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 चल चल कितना आता है जिरो पॉइंट 01176 अब मुझे डर है कई यह rupees उपर ना चले जाए मतलब अगर यह one rupees equal to one by 80 हो गया ना तो बाई यह हो जाएगा 0.0 1174 तो मेरे लिए यह चिंता का विशेड टेंशन वासा काम है राइट सो इसा कुछ हो गया suppose तो मेरे लिए यह एक टेंशन का काम है तो मैं इस टेंशन को कैसे एक दूर करूंगा तो यह देखो rupees बढ़ गया rupees बढ़ गया rupees बढ़ने में मुझे अगर टेंशन है तो लॉंग कर लो ताकि लॉंग किया तो आप futures में पैसा कमा लोगे लॉंग करके real currency में अगर उपर भी गया मेरे को नुकसान भी हुआ तो futures उसको hedge कर देगा futures उसको काट देगा समझ में आया and that is how hedging is used in the forex market that is how hedging is used in the forex market with this मैंने आपके conceptually भी यह system को set कर दिया है an importer के लिए exactly उल्टा हो जाएगा एए साब जिगड़े वे everybody कच्चा है ड़न विद इस आई complete currency futures एक और question ने institute का वो मैं चाहता हूं आप लोग ट्राइगरो तो आप लोग को भी फील आएगा that yes समझ में आ रहे हैं कि नहीं बट वह easy question है इससे तो जो easy question है वो आप लोग के लिए मैंने रखा है homework के लिए ताकि आप ट्राइगरो और मुझे comment में बताना क्या आप लोग को वो question खुझ से आया की नहीं आया ठीक है I'll be waiting I'll be waiting कौन सा है ये question मैं आपको बता देता हूं institute का ही question है यह 37 यह कुछ है यह देखो इसमें future contract size pound में दिया है तो समझ जाने का यह क्या है तो importer है exporter है if future contract is in क्या बता दूए कि तुम लोग करोगे try yes तुम लोग try करना और फिर बाद में इसमें तो rediscuss कर लेंगे very easy question इसमें margin का tension ही नहीं है तो आपका step 3 उड़ गया तो step 1 करना है step 2 करना है फिर सीधा step 4 करना है and you'll get the answer okay done well done thank you okay so my first transaction first may be a magic book of first lecture a guys even a magic book of first question it do many to local car right time for me to say hasta la vista for this question for this concept comment me what Anna yes a lega see you all take care keep smiling many more things coming ले गिर उब ए्यवे जबा धार दना है वि जब रे विंदर को हिंगे भी जवे लो कर दो मैं यह तो अerve झाल कर दो भी ह अवे दो करना है भी आंप ट्वे मैं यहीं मैं गो मैं बाद हाई गो यहाई गो गवा है